गुड मॉर्निंग एवरीवन विद्यार्थियों, आज हम वैज्ञानिक पद्धति और उसकी जो प्रमुख विशेषताएँ हैं, उनके बारे में अध्ययन करेंगे। हम ये जानते हैं कि राजनीति जो विज्ञान है, उसको विज्ञान बनाने पर बल दिया जा रहा है। राजनीतिक अध्ययन को वैज्ञानिक या विज्ञानात्मक बनाने के लिए यह ज़रूरी है कि उसे वैज्ञानिक पद्धति को अपनाकर किया जाए। वैज्ञानिक पद्धति के द्वारा प्राप्त ज्ञान को ही राजनीति का वैज्ञानिक ज्ञान या राजनीति विज्ञान कहा जाता है। वैसे राजनीति जो विषय है, वह अपने आप में ज्ञान का भंडार है और उसका थोड़ा बहुत ज्ञान सभी के पास होता है। किंतु राजनीति का वैज्ञानिक ज्ञान जो है, वह बहुत लोगों के पास न होकर के कम लोगों के पास ही होता है। अगर हम दूसरे शब्दों में या सरल शब्दों में समझना चाहें तो विशुद्ध राजविज्ञानियों की जो संख्या है, वो बहुत कम होती है। राजनीतिक ज्ञान का दावा करने वाले अन्य व्यक्तियों को राजनेता, राजनीतिज्ञ, विचारक, राजशास्त्री, राजदार्शनिक इत्यादि कहा जा सकता है। लेकिन उनकी तुलना में राजवैज्ञानिक का ज्ञान ही अधिक निश्चित, प्रमाणिक, वस्तुपरक, व्यापक और संचारणीय होता है। जैसे जैसे ऐसे वैज्ञानिक ज्ञान की मात्रा बढ़ती जाएगी, राजनीति का विषय अधिकाधिक मात्रा में राजविज्ञान बनता जाएगा। पियर्सन हैं, ये कहते हैं कि सत्य तक पहुँचने के लिए कोई भी संक्षिप्त मार्ग नहीं है। जगत का ज्ञान प्राप्त करने के लिए वैज्ञानिक पद्धति के अलावा और कोई दूसरा द्वार नहीं होता। तो हम ये देखते हैं कि राजनीति जो विज्ञान है, उसको विज्ञान की श्रेणी में लाने का प्रयास किया जा रहा है। हालाँकि जैसे कि जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान की भांति राजनीति विज्ञान में ऐसे नियम लागू नहीं किए जाते, लेकिन इसके पश्चात भी आज वर्तमान में राजनीति विज्ञान में नवीन पद्धतियों का समावेश किया जा रहा है, जिससे कि राजनीति विज्ञान के शब्द भंडार में वृद्धि हो और इसके साथ साथ ऐसा ज्ञान हो लोगों को कि वो उसकी विश्वसनीयता पर विश्वास करने लगे। अब हम ये अंतर करेंगे कि एक सिर्फ़ राजनीति विज्ञान से विज्ञान निकाल दिया जाए, सिर्फ़ उसमें सामान्य ज्ञान हो तो क्या फ़र्क पड़ेगा। तो हम ये देखते हैं, साधारण मनुष्य अपने दैनिक जीवन में अनेक सामान्य ज्ञान या हम ये कह सकते हैं कि कॉमन सेंस के आधार पर काम करते हैं। कभी कभी उनके सामान्य ज्ञान पर आधारित ज्ञान, समझ, बोझ और अनुमान इतना सही निकलता है कि उन्हें औपचारिक स्रोतों या विज्ञान से प्राप्त ज्ञान की आवश्यकता या महत्व का अनुभव ही नहीं होता। कई बार इन स्रोतों से प्राप्त ज्ञान करना वे वे और श्रम को नष्ट करना के समान मानते हैं। सामान्य ज्ञान अनुभववाद से भी अपने आप को अलग, सरल, उपयोगी तथा उपयुक्त मानता है। अनुभववाद वस्तुतः अनुभव को अपना आधार बनाता है। ये अनुभव चाहे इंद्रियों के माध्यम से हो या बुद्धि के माध्यम से हो, किंतु ऐसे ज्ञान का अपना कोई निश्चित उद्देश्य नहीं होता। अनुभव द्वारा प्राप्त ज्ञान सदैव सत्य भी नहीं होता है। इसलिए हम ये देखते हैं कि सामान्य ज्ञान और विज्ञान द्वारा प्राप्त ज्ञान में काफ़ी अंतर होता है। विज्ञान की जो अवधारणा होती है, वो निश्चित होती है तथा उन्हें आनुभविक परीक्षणों द्वारा खरा सिद्ध होना पड़ता है, जबकि सामान्य ज्ञान की जो अवधारणाएँ एवं जो शब्द होते हैं, वे सरल होते हैं और व्याख्याताओं पर आधारित होते हैं। कई बार ये तथ्यों पर आधारित नहीं होते। इसके अलावा अगर हम बात करें सामान्य ज्ञान में पूर्वाग्रह तथा व्यक्ति निष्ठा पाई जाती है, उसमें तथ्य, उदाहरणों, घटनाओं का जो चयन किया जाता है, वो व्यक्ति की इच्छा के अनुसार किया जाता है, जबकि विज्ञान में घटनाओं का चयन मान्य विधियों से तथा वस्तुनिष्ठ रूप से किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम देखें, सामान्य ज्ञान में तथ्यों के मापन और नियंत्रण की अधिक चिंता नहीं की जाती। वे कारण कार्य संबंध खोजने में गहरी रुचि भी नहीं रखते हैं, जैसे कि विज्ञान में रखा जाता है। और विज्ञान का जो क्षेत्र है, वो काफ़ी सीमित और संकुचित दिखाई देता है, जबकि सामान्य ज्ञान है, वह सभी विषयों पर बोल सकता है। तो हमने ये देखा कि राजनीति विज्ञान में विज्ञान को अगर शामिल कर दिया जाता है तो उसमें विभिन्न प्रकार के जो तथ्य हैं, उनको शामिल किया जा सकता है और उसके द्वारा प्राप्त जो ज्ञान है, वह सबके लिए काफ़ी उपयोगी भी होगा। लेकिन सामान्य ज्ञान के द्वारा हम जो भी अध्ययन करते हैं, वह वस्तुनिष्ठता लिए नहीं होता, क्योंकि गहराई से कोई भी व्यक्ति है, वो किसी भी समस्या तक पहुँचने का प्रयास नहीं करता और विभिन्न जो घटनाएँ हैं, उनको वह अपनी इच्छा के अनुसार चयन करता है। इसलिए वर्तमान में इस बात पर बल दिया जा रहा है कि राजनीति जो विज्ञान है, उसमें विज्ञान को लागू किया जाए।
अब प्रश्न ये उठता है कि जो वैज्ञानिक जो पद्धति है, उसकी कौन कौन सी विशेषताएँ होनी चाहिए? तो सबसे पहले है सत्यापनशीलता। वैज्ञानिक पद्धति की यह एक प्रमुख विशेषता है और इसके द्वारा जो भी निष्कर्ष निकाले जाते हैं, उनकी जाँच की जाती है, वह हमेशा सत्य पर आधारित होती है। वैज्ञानिक पद्धति में किसी व्यक्ति की कोई निजी पद्धति का कोई महत्व नहीं होता। जिस प्रकार सामान्य ज्ञान में व्यक्ति है, वह अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी घटना के चयन के लिए स्वतंत्र होता है। फिर है, किसी के द्वारा निकाले गए निष्कर्ष पर संदेह होने पर वैज्ञानिक पद्धति में प्रयोग किए जाते हैं और प्रयोग के द्वारा निष्कर्ष निकाला जाता है हमेशा। इसी विशेषता के कारण ये पद्धति है, अन्य पद्धतियों से अलग होती है। वैज्ञानिक पद्धति द्वारा खोजे गए ज्ञान या निष्कर्ष को कभी भी परीक्षण किया जा सकता है और उसके जो रिजल्ट निकलते हैं वो सदैव एक जैसे ही निकलते हैं। तो हम ये देखते हैं, अगर राजनीति विज्ञान में वैज्ञानिक पद्धति को लागू कर दिया जाएगा तो हमेशा उसके जो रिजल्ट निकलेंगे वो सत्य पर आधारित होंगे। इसके पश्चात दूसरी जो विशेषता है वह है निश्चयात्मकता। इस पद्धति में अनिश्चित या अस्थिरता का सदैव अभाव रहता है। वैज्ञानिक जो पद्धति है उसमें हमेशा ही स्थिरता पाई जाती है। वैज्ञानिक पद्धति एक वैज्ञानिक के लिए कुछ और और दूसरे के लिए कुछ और ऐसी हो, इस ऐसी नहीं होती, क्योंकि इसमें व्यक्ति है अपने मूल्यों पर आधारित परीक्षण नहीं करता, बल्कि विज्ञान का सहारा लेकर के परीक्षण करता है। अपनी इच्छा के अनुसार निजी राय को किसी भी प्रयोग में शामिल नहीं कर सकता। इसलिए कोई भी व्यक्ति अगर किसी एक विषय को लेकर के अलग अलग परीक्षण करते हैं तो हमेशा जो भी रिजल्ट निकलेंगे वो सदैव एक जैसे ही निकलेंगे। फिर अगली जो विशेषता है वह है वस्तुनिष्ठता। वैज्ञानिक पद्धति में वस्तुनिष्ठता का गुण पाया जाता है। वैज्ञानिक पद्धति वह पद्धति है जो किसी अध्ययन को जैसा है ठीक उसी रूप में वह प्रस्तुत करती है। यहाँ हम ये देखते हैं कि जो भी व्यक्ति शोध करता है वो अपनी निजी राय को शामिल नहीं करता है किसी भी परिणाम में। सामाजिक और आर्थिक घटनाओं का विवेचन दो प्रकार से किया जाता है, व्यक्ति प्रधान तथा विषय प्रधान। व्यक्ति प्रधान अध्ययन वह है जिसमें निष्कर्षों पर अनुसंधानकर्ता के व्यक्तिगत विचारों और भावनाओं का प्रभाव पड़ता है। इसके विपरीत विषय प्रधान अध्ययन वह है जिसमें अनुसंधानकर्ता की अध्ययन की प्रक्रिया तथा निष्कर्षों पर उसकी मनोवृत्ति या पूर्व ज्ञान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो हम ये देखते हैं कि दूसरा जो विषय प्रधान अध्ययन है वह वैज्ञानिक पद्धति में काम में लिया जाता है।
कोई भी व्यक्ति है अपने शोध के लिए जो भी कार्य करेगा, जो भी रिज़ल्ट शोध के पश्चात निकालेगा, उसमें अपनी व्यक्तिगत राय को नहीं जोड़, जोड़ेगा। इसी कारण वैज्ञानिक पद्धति के द्वारा जो अध्ययन किया जाता है, वह सदैव वस्तुनिष्ठता पर आधारित होता है। फिर है अगली विशेषता, सामान्यता। वैज्ञानिक पद्धति की एक और विशेषता सामान्यता है और इस विशेषता के दो अर्थ हैं। प्रश्न यह है कि वैज्ञानिक पद्धति विज्ञान की समस्त शाखाओं में से एक जैसी होती है। ऐसा नहीं है कि एक शाखा के लिए वैज्ञानिक पद्धति एक तरह की है और दूसरी शाखा के लिए दूसरी तरह की। यहाँ हम ये देखते हैं कि जैसे कि रसायन विज्ञान है, जीव विज्ञान है, भौतिक विज्ञान है, अगर इन तीनों में से किसी एक को विषय लिया जाता है तो उसके जो रिजल्ट हैं, तीनों जो विज्ञान है इनमें सदैव एक जैसे ही निकलेंगे, अलग-अलग नहीं निकलेंगे। इस प्रकार सामान्यता का दूसरा अर्थ यह भी है कि वैज्ञानिक पद्धति विषय के संबंध में एक सामान्य सत्य को ढूंढ निकालने की विधि है और यह विधि ऐसे नियमों और तथ्यों को खोजती है जो सदैव समान अवस्थाओं में समान और निश्चित हो सकें, अर्थात समान रिजल्ट निकल सके। फिर अगली जो विशेषता है वैज्ञानिक पद्धति की, वह है पूर्व अनुमान क्षमता। वैज्ञानिक पद्धति के कारण और परिणामों के संबंध पर जोर दिया जाता है। इसमें पूर्व अनुमान और भविष्यवाणी करने की क्षमता होती है। जैसे कि कई बार हम ये देखते हैं कि समुद्र के किनारे पर बसे हुए जो भी कस्बे या शहर होते हैं, चेतावनी जारी कर दी जाती है कि अब बहुत तेज़ हवा चलने वाली है या तेज़ बारिश आने वाली है। यह वैज्ञानिक पद्धति के कारण ही संभव होता है। तो हम ये देखते हैं कि अगर राजनीति विज्ञान में वैज्ञानिक पद्धति को लागू कर लिया जाता है तो इससे बहुत सारे परिणाम जो निकलेंगे वो हमेशा विश्वसनीयता लिए होंगे, क्योंकि वैज्ञानिक पद्धति की जो प्रमुख विशेषता है वह है सत्य पर आधारित, निश्चितता और इसके अलावा वस्तुनिष्ठता पर आधारित होती है और इसमें जो रिजल्ट निकाले जाते हैं वो सामान्यता लिए होते हैं, अर्थात एक जैसे ही रिजल्ट निकलेंगे चाहे कोई व्यक्ति कितनी भी बार परीक्षण करे, और भविष्यवाणी करने की क्षमता भी इसमें होती है। धन्यवाद। क्या हुआ छोटू? छोटा क्या हुआ? ईशु?